Hi guys, welcome to Edu ketan and good morning to all of you. Friends, इस वीडियो में हम डे सेकंड का क्वेश्चन है उसको लेकर आए हैं। इस क्वेश्चन को आपको लिखना है और आंसर आपको रात तक या फिर कल मॉर्निंग तक प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। जो कल हमने किया था उसी तरह से करना है। आज हम उसी सवाल को लेते हैं जो सवाल 66th में आने की जिसकी प्रोबेबिलिटी बहुत अत्यधिक है या फिर उस टॉपिक से सवाल आने की चांसेस बहुत ज़्यादा बन रहा है। क्विट इंडिया मूवमेंट भी पिछले 3-4 साल से नहीं पूछा गया था, तो क्विट इंडिया मूवमेंट्स का भी चांसेस है कि 66 में पूछा जाए, क्योंकि अन्य सारे मूवमेंट्स जो इंपॉर्टेंट हैं वो पहले ही पूछ लिया गया है। इसलिए क्विट इंडिया मूवमेंट की प्रोबेबिलिटी अत्यधिक बनती है कि वो सवाल 66 में आए, किसी प्रकार से आए, डायरेक्ट इनडायरेक्ट किसी न किसी प्रकार से वो सवाल पूछने की अत्यधिक चांसेज हैं। इसमें हम डिस्कस करेंगे रोल ऑफ इलेक्शन कमीशन। ये 66 में पूछा गया था और अभी कोविड के दौरान बिहार में भी इलेक्शन हुआ था और अन्य स्टेट में भी इलेक्शंस हो रहे हैं, तो रोल ऑफ इलेक्शंस कमीशन बेहद इंपॉर्टेंट हो जाती है इस लिहाज से भी कि भैया इलेक्शंस कंडक्ट करवाए गए हैं, और दूसरा लिहाज ये है कि इसका टर्न भी आने वाला है, मतलब 4-5 साल से नहीं पूछे गए हैं, मीन्स 64वीं में भी नहीं पूछा गया और 65वीं में भी नहीं पूछा गया है, क्योंकि इलेक्शंस कमीशन उसका अल्टरनेट ईयर का टॉपिक रहता था, फेमस भी है और इम्पोर्टेंट भी है, वो पूछते ही थे BPSC वाले। तो इस बार नहीं पूछे हैं 2 साल से, शायद इस बार पूछे, इसलिए हम इस बार आज इलेक्शन कमीशन को ही डिस्कस करेंगे, उनके रोल के बारे में डिस्कस करेंगे। तो हम आशा करते हैं कि आप लोग इस सवाल को लिखेंगे, जितना बन सके लिखिएगा प्लीज़, ओके। और क्योंकि आंसर्स लिखेंगे तभी आपके तैयारी पे कमांड हो पाएगा, बिना आंसर्स लिखे हुए तैयारी पे कमांड नहीं होता है, मुश्किल हो जाएगी फिर तैयारी करना। तो देखते हैं आज का आंसर्स क्या है, क्वेश्चंस क्या है। Friends, discuss the role of election commission of India in the conduct of fair, free and fair election, okay. इसमें पहला पार्ट में ये कहता है कि discuss the role of the election commission of India in the conduct of the free and fair elections. देखिए अब यहाँ दो पार्ट है सवाल आंसर क्वेश्चंस का। Role of elections commission of India क्या है, role of elections commission of the India. अब दूसरा में क्या कहता है, in the conduct of the free and fair elections. अब पहला तो role, role of elections commission को डिस्कस करना है, क्या उसका रोल क्या होता है। दूसरा पार्ट्स में ये करना है कि the conduct of the free and fair elections में उसका काम क्या क्या होता है, मतलब वो फ्री और फेयर इलेक्शंस कंडक्ट करवाने के लिए क्या क्या कर रहा है, जैसे वीवीपैट हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, mode of mode mode model of code of conduct हो गया, ओके। और बार बहुत सारी चीज़ हैं जिस पे वो नियंत्रण लगाते हैं और जिसके थ्रू वो इलेक्शंस को फ्री एंड फेयर कंडक्ट करवाने में, फिर चुनाव से पहले 24 घंटा या 48 घंटा पहले जो होता है कि भैया आप बंद कर दो प्रचार प्रसार, उस पर भी रोक लगाया जाता है। तो बहुत सारी चीज़ हैं जिन पे उनकी रोक होती है, जिस वजह से free and fair elections conduct करवाने में मतलब महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। और कुछ करंट की भी चीज़ें हम डालेंगे, जैसे कि अभी जो वैक्सीन लग रहे हैं जैसे स्टेट्स में इलेक्शंस होने वाले हैं और वैक्सीन के सर्टिफिकेट पे जो पीएम मोदी जी का तस्वीर दिया जा रहा है उस पर भी इलेक्शन कमीशन ने बैन लगाया है कि आप ऐसा नहीं करेंगे। जिस इलेक्शंस में, जिस स्टेट्स में इलेक्शन हो रहे हैं उस इलेक्शंस में उनके सर्टिफिकेट पे पीएम नरेंद्र मोदी जी का तस्वीर नहीं होना चाहिए, ताकि उन लोगों को ये ना लगे कि ये पीएम मोदी जी का इनिशिएटिव्स हैं और वही वैक्सीन लगा रहे हैं और उनके फेवर में ही वोट कर दे। ओके, तो इस प्रकार के इनिशिएटिव्स लिए जाते हैं इलेक्शन कमीशन के द्वारा। अब देखिए दूसरा में क्या है, what measures were taken by the election commission during COVID nineteen, explain it. अब देखिए कोविड नाइन्टीन के दौरान क्या-क्या मेजर्स लिए गए इलेक्शन कमीशन के द्वा-, द्वारा ताकि इलेक्शंस को कंडक्ट करवाया जा सके, तो इनके बारे में भी हम इनको लिखेंगे पॉइंट्स के वाइज में। ओके, तो तीन पार्ट्स हो गए क्वेश्चंस को और एक पा-, थोड़ा इंट्रोडक्शंस, तीन पार्ट्स बॉडी में हो जाएंगे और एक फिर कंक्लूड करेंगे। ओके, मतलब मोटा मोटी पांच पार्ट्स में इसको आंसर्स को आपको लिखने हैं, आप लोग आंसर्स लिखिए। अब जैसे ड्यूरिंग कोविड नाइन्टीन के दौरान क्या-क्या इलेक्शंस के मतलब इलेक्शंस कमीशंस के द्वारा मेजर्स लिए गए थे, थोड़ा मैं आपको एक बार रिमाइंड करवा देता हूँ, आप लोग देख लीजिएगा फिर से भी। जैसे कि अब इलेक्शंस का टाइमिंग बढ़ा दिया गया था, मॉर्निंग में एक घंटा ईयरली और इवनिंग में एक घंटा लेटर। उसके बाद जो बुजुर्ग व्यक्ति थे उनके लिए मतलब पोस्टल बैलेट वोट का वोट का भी प्रावधान दिया गया था। उसके बाद था कि मतलब जो नॉमिनेशंस के दौरान आदमी कम जाने की प्रावधान था। उसके बाद प्रचार प्रसार पे भी रोक लगा दिया गया था। इस प्रकार की मतलब मेजर्स लेकर आए थे इलेक्शंस कमीशन कोविड के दौरान, ताकि इलेक्शंस को थोड़ा फ्री एंड फेयर या फिर वायरस को रोकते हुए इलेक्शंस को कंडक्ट करवानी है। ओके फ्रेंड्स, तो मैं आशा करता हूँ कि ये सवाल आप लिखेंगे और सवाल को लिखिए, ढंग से लिखिए। हम शाम में मिलते हैं इनके मॉडल आंसर्स के साथ। <laughs> तब तक के लिए धन्यवाद friends, thank you for watching this video.